Friends, आज की वीडियो हमारी फेशल पे है और ये वीडियो अलवेरा फेशल पे है Friends, हम सभी को फेशल मंत में एक बार तो जरूर करना चाहिए फेशल के स्टेप्स में ना सिर्फ आपके स्किन रिलाक्स होती है आपके स्किन रिजुनेट करती है स्किन का टेक्शर, टोन हर्चाथ इन्हांस होता है हाई गाईज, आपके स्टेप्स मेरे चैनल यूएंड मी प्लीज स्क्राइब करें मेरे चैनल यूएंड मी को और बेल बिटन पर क्लिक करें ब्यूटी, मेकप, कोकिंग and DIY वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए प्रेंड्स, फेशल का फर्स स्टेप है हमारा क्लेंजिंग प्लस स्क्रबिंग मैं इन दोनों स्टेप को कंबाइन करके ही करती हूँ आप चाहें तो अलग-लग भी कर सकते हैं अलग-लग प्लस स्क्रबिंग बनाने के लिए हमें चाहिए एक क्लेंग बोल मैंने यहां पे लिया एक क्लेंग बोल और इस बोल में first ingredient मैं यूज कर रही हूँ हूँ मूंग दाल का powder इस तरह से दर-ढरा मैंने पीस लिया है आप देख पा रहे हो, मैंने बहुत बारीक नहीं पीसी है, मैंने थोड़ा granules रखा है, ताकि अच्छे scrubbing हो हमारी next ingredient मैंने यूज किया है, poppy seed, half teaspoon से भी कम आपको poppy seed लेनी है, मुझे poppy seed पसनली बहुत पसनली, इसलिए मैं add करती हूँ हमेशा next मैंने लिया है, coconut powder, next हमने यूज किया है, almond powder, बिल्कुल fine PC हुई, बादाम का powder हमने लिया है, next हमें add करना है, raw milk, कच्छा दूद, बिना boil किया हुआ दूद हमें चाहिए, 3-4 teaspoon आप ले सकते हूँ, क्योंकि आज मैं share कर रहे हूँ, aloe vera facial तो मैं सारे steps में aloe vera जरूर यूज करूँगी, मैं यहाँ पे gel यूज कर रही हूँ, आप plant वारा अगर है आपके पास, तो आप वो भी यूज कर सकते हो, इसी तरह से, और यह हमारा cleanser plus scrubber तयार हो चुका है, आईए इसे, use कैसे करना है, वो देख लेते हैं, बालो को आप tie कर लो, इस तरह का band ज़रूर लगा है, scrubbing करने से पहले हमेशा अपने face को moist कर ले, भीगा ले, wet कर ले, dry skin पे कभी भी scrubbing या कुछ भी नहीं करना चाहिए, हमेशा अपने face को हलका सा moist कर ले, और जो हमने scrubber बनाया था, जो cleanser बनाया था, उसे पूरे face पे आप spread कर ले, और circular motion में scrubbing करना शुरू करें, friends, scrubbing के ल दाल को आप इस तरह से दरदरा piece लिया करें, आप उससे scrubbing कर सकते हैं, आप poppy seed से scrubbing कर सकते हैं, आप rice से scrubbing कर सकते हैं, लेकिन आप कभी भी sugar का इस्तमाल ना किया करें, sugar, granulated sugar से, specially granulated sugar से scrubbing बिल्कुल भी नहीं किया करें अपने face की, मैं कभी नहीं करती, sugar से अपने face पे scrubbing आप चाहें तो पॉडर शुगर से लिप के स्क्रबिंग कर सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ पर डाल को बिलकुल दर्डरा रखा था इसलिए मैं उसे स्क्रबर से अपने लिप को भी स्क्रब कर रही हूँ आप देख सकते हो Friends, इस तरह से cleansing plus scrubbing यह हमारे facial का first step है और इसे आपको करनी है 2-4 minutes, max 5 minutes, इसे तरह नहीं और यह cleansing plus scrubbing आपके dead skin को remove करेगा जो top layer, dead, flakiness जो हमारे skin पर रहती है उसे remove करेगा excessive sebum को remove करेगा raw milk आपके skin को clean भी करेगा और hydrate भी करेगा Friends, scrubbing हर skin type के requirement होती ही चाहिए, आपके dry skin हो, oily हो, combination या normal हो हर skin को scrubbing के requirement होती, even sensitive skin वालों को भी scrubbing regularly करनी चाहिए Friends, यह तो facial की scrubbing है, लेकिन आप week में एक या दो बार scrubbing बिल्कुर कर सकते है और इस तरह से 2-4-5 minutes के बाद आपकी good scrubbing हो चुकी हो तो आपको अपने पूरे face को पानी से clean कर लेना है, और मैंने यह पे पानी से अपने face को clean कर लिया और first step के बाद ही आपके skin आपको बिल्कुल सबल लगने लगती है Scrubbing plus cleansing के बाद next step है हमारा steaming और steaming के लिए मैंने यहां पे लिया इस तरह का एक steamer और इस steamer में मैं यूज कर रही हूँ अपनी essential oil आप कोई भी अपना favorite essential oil यूज कर सकते हैं आप peppermint यूज कर सकते हैं 1 और 2 drops lavender, rose, orange आपको जो पसंद हो आप वो कर सकते हैं lemon essential oil यूज कर सकते हो और इस तरह से हमें steaming लेनी है 5-8 minutes, max 10 minutes उसे जादा नहीं अगर steamer ना हो तो एक बड़े से bowl में गर्म पानी लेकर भी आप steam ले सकते हो वो भी same effect देगा इस तरह से steam लेना बहुत relaxing होता है आपके skin breathe करती है आपके pores open होते हैं आपके blackheads वो soft होते हैं उसे remove करना बहुत असान हो जाता है और इस तरह से steaming हमारी हो चुकी है good 5-10 minutes के steaming मैंने यहां पे ली है next step है हमारा removal of blackheads और extraction of blackheads और whiteheads blackheads remove करने के लिए मैं यहां पे use कर रही हूँ blackheads removing tool इस तरह की टूल आती है जो आपको 70-80 रुपीस की मिल जाएगी steaming से आपके skin soft हो चुकी है blackheads soft हो चुके हैं तो बहुत easily इस blackheads removing tool से आपके blackheads remove होंगे friends इस तरह की blackheads removing tool यूज करने टाइम आप उतना ही pressure अपने skin को दो जितना आप tolerate कर पाओ जितना आप bear कर पाओ बहुत ज्यादा बहुत hard pressure दिनी की जरुरत नहीं है और आपको gentle pressure दो आपके blackheads बहुत easily remove होंगे इस blackheads removing tool को use करने time gentle pressure आप डालें उतना ही pressure डालें जितना आप bear कर सकते हो जितना आप tolerate कर सकते हो मैं उतना ही pressure डाल रही हूं जितनी मेरे skin और मैं tolerate कर सकती हूं बहुत ज्यादा pressure मैं नहीं डाल रही हूं नहीं तो वह बाद में scar form हो जाएगा और वह दाग जाने में time लगेगा फिर next और fourth step है हमारा face massage और face massage के लिए हमने लिए यहाँ पर clean bowl और massage के लिए massage cream बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है aloe vera gel 1 teaspoon next हमें चाहिए 1 teaspoon almond oil massage cream बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है one pinch एक चुटकी कस्तूरी हल्दी आप बिल्कुल जरा सा लेना है बहुत जादा नहीं लेना है एक चुटकी आपको लेनी है बस और इन तीनों ingredients को पहले हमें एक smooth सा paste बना लेना है हल्दी के granules बिल्कुल mix हो जाने चाहिए aloe vera gel में इसलिए अच्छे से mix करें और next हमें mix करना है milk 2-3 teaspoon हमें milk add करनी है और फिर इसे एक smooth सा paste बनाना है और यह बहुत अच्छा massage cream ready होता है और इस तरह से cream हमारी बिल्कुल ready है आये इसकी application देख लेते हैं massage cleansing scrubbing हमने कर लिए steaming हमने कर ली है blackheads हमने remove कर लिया है और यह हमारा fourth step है massage और इस cream को हमें पूरे face पे spread कर लेना है निक पर भी और इस तरह से पूरे face पे निक पे cream को spread करने के बाद आपको finger tip के help से पूरे face पे massage देनी है और यह massage आपको five to eight minutes देनी है कम से कम जाद जादा आप ten minutes से तक दे सकते हैं उससे जादा नहीं friends इस तरह से massage करने से आपके skin में blood circulation तो increase होगी आपके skin में instant glow आती है friends आप जिस तरीके से comfortable हो आप उस तरीके से अपने face में movement लो friends इस तरह से massage देना relaxing सिर्फ नहीं होता है आपने जो cream लगाई है उसकी goodness आपके skin को मिल रही है और इस तरह से जो आप stroke देते हो अपने skin पर वो stroke आपके skin के stimulate करती है facial muscles को stimulate करती है blood supply oxygen supply सारे चीज़ increase होती है वहाँ पर इस तरह की patting technique हम लोग facial में करते हैं just to stimulate muscles friends यह aloe vera facial है इसलिए मैं हर step में हमें aloe vera use करना है और अगर आपके पास raw है plant वाला aloe vera है तो आप बिल्कुल use करें मेरे पास नहीं इसलिए मैं market वाला use कर रही हूं और इस मसाज़िंग क्रेम में हमने यूज़ के aloe vera gel, turmeric, almond oil और milk और यह चारों इंग्रेजन्ट आपके skin के लिए बहुत beneficial है आपके skin को glow देने के लिए आपके skin को tight करने के लिए स्कार के लिए, acne के लिए, pigmentation, sun tan के लिए हर चीज़ों के लिए आपके skin के लिए बहुत beneficial है यह चारों इंग्रेजन्ट फ्रेंड्स, face massage करने टाइम आप जिस तरही के से कोई comfortable हो आप पूरे face पे, neck पे massage करो eyes area आपको भी आपको circular motion में movement देना है eyes पे भी under eye area को भी ignore नहीं करना है, हमें वहां पे भी blood circulation अपना increase करना है इसलिए वहां पे भी circular movement जरूर दे friends, facial massage करने time, beach beach में पानी का इस्टेमाल जरूर करें यह massage करने time, 30 तो 60 seconds में यह बार बार dry होती है आप beach beach में पानी का use जरूर करें friends, dry skin पे massage आपको बिल्कुल नहीं करनी है, beach beach में आप पानी का use जरूर करेंगे friends, facial पे, face massage हमारा fourth step है और यह मेरा favorite step है और इस तरह से हमने almost eight to ten minutes massage किया है अपने face पे और फिर आप किसी भी tissue से या towel से आप इसे pad dry कर ले, wipe out कर ले face पे पानी नहीं लगाना है आपको, massage करने के बाद आप इस तरह से आप towel से या tissue से wipe करें आपको पानी से wash नहीं करना है, face को massage करने के बाद ही आप देख सकते हैं, skin बहुत सौब, बहुत ज्यादा soft हो जाती है, supply हो जाती है next और last step है हमारे facial का face pack और यह face pack बराने के लिए हमें चाहिए एक clean bowl और इस clean bowl में मैं ले रही हूँ aloe vera powder आपके पास अगर raw aloe vera है तो आप raw aloe vera प्लांट वाला भी यूज़ कर सकते हैं मैं यहाँ पर aloe vera powder यूज़ कर रही हूँ मैं मल्लियों का aloe vera powder यूज़ कर रही हूँ यह ब्लकु ब्रॉनिश टैप का powder है ब्रॉनिश हलका greenish type का और next ingredient मैं यूज़ कर रही हूँ call in clay अगर आपके पास call in clay है तो आप बिलकुल डाले अगर नहीं है तो आप skip कर सकते हो आप जिफ aloe vera लगाए या aloe vera powder लगाए इस तरह की face pack ब्राने के लिए call in clay और aloe vera का combination बहुत अच्छा है बहुत अच्छी result मिलेंगे आपको और next मैं यूज़ कर रही हूँ 5-6 drop for glycerine आप honey यूज़ कर सकते हैं आप vitamin e oil यूज़ कर सकते हैं hydration के लिए आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं मैं glycerine यूज़ कर रही हूँ और पानी की help से इन तीनों ingredients को हमें mix करना है एक smooth सा runny paste हमें चाहिए फ्रेंट्स वाइले skin वाले तो बिल्कुल as it is लगाएं सिर्फ calling clay और aloe vera powder को आप water की या water या rose water की help से mixer के लगाएं मैं थोड़ा सा glycerine add किया है just कि मेरे skin combination है इसलिए otherwise आप बिल्कुल सिर्फ plain aloe vera powder और calling clay लगा सकते हैं इस तरह से face pack हमारा ready है और यह runny face pack ही मैंने ready किया है आए इसकी application देख लेते हैं face pack हमारा ready है और यह हमें अपने पूरे face पर spread करना है friends under eyes area को छोड़कर आप पूरे face पर neck पर एक पतली सी layer हमें लगानी है इस face pack की और इस तरह से मैंने पूरे face पर लगा लिया है और इसे हमने ही छोड़ना है 20 मिनट के लिए 20 से पचीस मिनट के लिए उससे दादा नहीं जतनी भी face pack के आपको benefit मिलनी होगी वह पचीस मिनट में 20 मिनट में मिल जाएगी यहां पर 20 मिनट हो चुकी है और still मेरा face pack अभी सुखा नहीं है dry नहीं हुआ है लेकिन मैं इसे wash कर लूँगी पहले हमें पानी के help से इसे थोड़ा moist कर लेना है और इस तरह से movement देकर ही face को wash करनी है और wash करने के बाद आप देख पा रहे हो face कितना fresh और glow ही लग रहा है और यह था aloe vera gel आपको glow दिख रही है skin बिलकुल soft supple है face wash करने के बाद आप अपनी favorite या आप अपनी पसंद की किसी भी moisturizer का use जरूर करें आप aloe vera gel भी लगा सकते हैं और यह था aloe vera facial आप देख पा रहे हो after face pack skin बिलकुल smooth लग रही है कोई fleckiness नहीं है white heads black heads सारी remove हो चुके है सारी clips face pack के बाद के हैं और आपको देख पा रहे हो कि आप तेहरे पे काफी smoothness है एक shine है एक softness है कोई fleckiness नहीं है और वीडियो की सारी detail description box में मिलेगी प्लीज एक बार जरूर चेक करें अगर पुम ilo दे अची टीस लगा व्मझ टुम कूला एक नहीं है प्लमशी eventय के बादने